हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे महाराष्ट्रियन स्टाइल बेसन भाकरी, जिसे पीठल भाकरी या झुनका भाकरी भी कहती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है बेसन, उसके साथ ही लहसुन लिया है, हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ ऑनियन, बारीक कटा हुआ धनिया, राई, मूंगफली के दाने, करी पत्ता, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक लिया है। तो चलिए अब हम रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो अब हमने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। अब हम उसमें ऑयल डाल देते हैं। हमारा ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुका है। अब हम इसमें हींग डाल देंगे। उसके बाद हम मूंगफली के दाने फ्राई करके निकाल लेंगे। अब सबसे पहले हम इसमें राई डाल देंगे। उसके बाद हम हरी मिर्च और करी पत्ता डाल देंगे। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम ऑनियन डालेंगे। अब हम यहाँ पे हल्दी और कुटा हुआ लहसुन डाल देंगे। इसे मिक्स कर लेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक रखेंगे। अब हम यहाँ पे हमारे फ्राई किए हुए मूंगफली के दाने भी डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है, क्योंकि यहाँ पे मैं तीन लोगों के लिए ये बेसन बना रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे पानी को अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें बेसन डालेंगे। तो कैसे डालना है, हम ये विस्क की मदद से इसे हिलाएंगे और थोड़ा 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 बेसन इसमें डालेंगे। अगर हमने एक बार में ही सब आटा डाल दिया तो उसके गोले बन जाएंगे और वो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए इसी प्रोसेस से हमें ये बेसन को बनाना है। हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है और ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है, बस इसमें जितना बेसन लगे उतना ही हमें डालना है। और हाँ, आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही नए नए वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहे। ट्रेडिशनल महाराष्ट्रियन स्टाइल में इसके साथ भाकरी को खाते हैं, इसलिए हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है। तो देखिए आप इसकी कंसिस्टेंसी। अब हम इसे ढककर सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख देंगे तो ये अच्छे से पक जाएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे जितना चने का आटा लिया था ना, उससे हमें आधा ही लगा है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे सात मिनट हो चुके हैं। तो देखिए कितना अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमें ऐसे ही इसकी कंसिस्टेंसी रखना है। अब सबसे लास्ट में हम इसके ऊपर ढेर सारा धनिया डाल देंगे। इसे मिक्स कर लेंगे। तो हमारा यहाँ पे बेसन बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। तो इसे कैसे खाते हैं मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम इस बेसन के ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब देखिए ये खाने के लिए रेडी हो चुका है। Thank you for watching my video.